हेलो डियर फ्रेंड्स एक बार फिर से आप सभी के सामने हाजिर हूँ एक बहुत ही खूबसूरत ड्यूएट गीत की नोटेशंस के साथ। फ्रेंड्स ये सॉन्ग है ek pyar ka nagma hai, जो कि एक बहुत ही पॉपुलर ड्यूएट सॉन्ग जो कि मूवी शोर में से है और इस गीत को आवाज़ दी है the great Lata ji and the great Mukesh ji ने। और इस गीत का जो संगीत है वो दिया है लक्ष्मीकांत प्यारेलाल जी ने और इस गीत के बोल लिखे हैं संतोष आनंद जी ने। तो फ्रेंड्स, ये एक बहुत ही प्यारा सा नगमा, ना सिर्फ इसकी धुन म्यूज़िक जो है वो कमाल का है, बट ख़ास बात इस सॉन्ग के जो लिरिक्स हैं, बोल हैं, वो भी बाकमाल हैं। तो संतोष आनंद जी ने जो इसके बोल लिखे हैं तो बहुत ही बढ़िया, बहुत ही ज़बरदस्त बोल हैं इस गाने के। तो चलिए फ्रेंड्स, बढ़ते हैं इस सॉन्ग की नोटेशंस की तरफ। तो फ्रेंड्स, इस सॉन्ग की जो नोटेशन है वो मैं आपको सरगम नोटेशन में प्रोवाइड कर रहा हूँ। तो जैसा कि हर बार मैं आपको एक इक्विवेलेंस चार्ट जो है वो प्रोवाइड करता हूँ, तो जो लोग इस सॉन्ग को वेस्टर्न नोटेशन में बजाना चाहते हैं तो वो सरगम नोटेशन को कन्वर्ट कर सकते हैं वेस्टर्न नोटेशन में। तो ये सभी मैंने नोट्स लिख दिए हैं और एक जगह पे इस सॉन्ग में हमें स्लाइडर यूज़ करना पड़ेगा। तो सरगम नोटेशन के अनुसार वो नोट होगा नी कोमल और वेस्टर्न नोटेशन के हिसाब से हम उसको ए शार्प या बी फ्लैट नोट डेजिग्नेट करते हैं। तो फ्रेंड्स, इस सॉन्ग की जो शुरुआत है वो बहुत ही एक खूबसूरत अलाप के साथ होती है। लता जी द्वारा लिया गया एक बहुत ही खूबसूरत सा अलाप। तो अभी ये जो अलाप है उसकी नोटेशन मैंने यहाँ पे लिख दी है और एक बार मैं वो अलाप आपको बजा के दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स, बहुत ही सिंपल सा अलाप है, नोट टू नोट आपने बजाना है। थोड़ा बहुत जो गैप है कम या ज़्यादा मैंने रखा हुआ है, तो उसका रीज़न यही है कि एक्चुअल में इस आलाप में जिस प्रकार से लता जी ने कोई गैप छोड़ा है या कुछ नोट्स जो हैं वो इकट्ठा लिए हैं, तो उस हिसाब से मैंने इन नोट्स के अंदर का जो डिफरेंस है, जो गैप है, उस हिसाब से शो किया है। तो बाकी जब आप इसको बजाएंगे तो आपको सभी चीज़ें जो है वो क्लियर हो जाएंगी। तो बहुत ही सिंपल सा आलाप।
तो फ्रेंड्स, ये रहा इस सॉन्ग का मुखड़ा पार्ट। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि सभी नोट्स इसमें शुद्ध यूज़ हुए हैं, शुद्ध स्वर। और एक और चीज़ आप देख सकते हैं कि सभी नोट्स जो हैं वो एक ही ऑक्टेव को बिलोंग करते हैं। तो किसी भी नोट के आप देख सकते हैं नीचे या ऊपर कोई डॉट नहीं है। तो जनरली हम इसको मिडल ऑक्टेव में बजाएंगे। तो एक बार मैं आपको पूरा का पूरा जो ये मुखड़ा पार्ट है ये एक बार बजा के आपको दिखा देता हूँ। तो स्टार्ट यहाँ से करते हैं, ek pyar ka nagma hai। तो इस प्रकार से ये मुखड़ा की जो चार लाइंस हैं ये आपने बजा देनी है। बहुत ही सिंपल है, सिर्फ आपने यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान रखना है कि ये चीज़ आपको जब ओरिजिनल सॉन्ग सुनेंगे तो थोड़ा सा यहाँ पे कंफ्यूजन हो सकता है कि ये बीट के बाहर जा रही है। तो इस वर्डिंग का आपने थोड़ा सा खास ध्यान रखना है। बाकी सिंपल है वर्डिंग, नोटेशन जैसा कि आप देख सकते हैं, सिंपल नोट्स हैं और ज़्यादा इसमें कुछ नहीं है। थोड़ा सा आपको जब मैच करेंगे इसको करियोके के साथ तो उस समय यहाँ पे थोड़ा सा आपको ध्यान रखना पड़ेगा। तो फ्रेंड्स, इस सॉन्ग में मुखड़ा और अंतरा के बीच जो इंटरल्यूड है उसमें एक लता जी ने बहुत ही खूबसूरत सा छोटा सा एक अलाप लिया है। तो बहुत ही सिंपल सा अलाप है, ये मैंने उसकी नोटेशन लिख दी है यहाँ पे। और एक चीज़ आप नोटिस कर सकते हैं कि ये जो नोट है इसके नीचे मैंने एक डॉट लगाया है, तो प्रोबेबली पूरे के पूरे सॉन्ग में सिर्फ यही एक नोट होगा जो कि लोअर ऑक्टेव को बिलोंग करता है। तो चलिए फ्रेंड्स, इस अलाप को एक बार बजा के देखते हैं। तो फ्रेंड्स, ये रहा इस सॉन्ग का अंतरा पार्ट। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं बहुत सारे नोट्स के ऊपर मैंने डॉट लगा रखा है। तो इसका मतलब ये है कि जो अंतरा है वो काफ़ी हद तक हायर ऑक्टेव पे आपने प्ले करना है। तो अगर आप मिडल ऑक्टेव पे जो मुखड़ा था उसको प्ले कर रहे थे, वहाँ से आपने स्टार्ट किया था, तो अंतरा जो है majority of the antara part will be in the higher octave. और एक और चीज़ यहाँ पे आप नोट कर सकते हैं कि यहाँ पे जो नी है, नी के नीचे मैंने यहाँ पे आप देख सकते हैं एक लाइन लगा रखी है। तो ये जो सिंबल है ये कोमल स्वर का सिंबल है। तो जो नी इस गाने में यहाँ पे यूज़ होगा इस जगह पे, तो वो कोमल होगा। तो इसका मतलब क्या है कि इस जगह पे आपने स्लाइडर जो है वो यूज़ करना है।
तो चलिए फ्रेंड्स, एक बार आपको ये सॉन्ग मैं बजा के दिखा देता हूँ। तो ये पा से स्टार्ट हो रहा है। अभी यहाँ पे स्लाइडर, तो इस प्रकार ये जो अंतरा पार्ट है ख़त्म हो जाएगा। और इसके बाद जो नेक्स्ट लाइन है, जीवन का मतलब तो आना और जाना है, तो जो नेक्स्ट लाइन है दो पल के जीवन से, उसकी जो नोटेशन है वो काफ़ी हद तक जो स्टार्टिंग वाला मुखड़ा पार्ट है, ek pyar ka नगर nagma hai, मौजों की रवानी है, तो उससे मिलती जुलती है। तो ये मैं आप लोगों के लिए एक एक्सरसाइज छोड़ रहा हूँ कि जो थोड़ी सी वेरिएशन है इस लाइन में और मुखड़ा की जो स्टार्टिंग लाइन है, तो वो आप खुद आइडेंटिफाई करके जो थोड़ा बहुत नोट्स का हेर फेर है तो वो आप बजा के देखें, थोड़ा सा अपना दिमाग लगाएं उसमें। तो फ्रेंड्स, ये थी इस प्यारे से खूबसूरत से सॉन्ग की नोटेशन। तो उम्मीद है आप इस सॉन्ग को बजाएंगे, मेरी नोटेशन आपको ज़रूर हेल्प करेगी। तो फ्रेंड्स, जल्दी ही जल्दी ही मिलेंगे एक नए नोटेशन वीडियो के साथ। तब तक के लिए do take care of yourself and good bye for now.